परिमंडल थ्री के डीसीपी गजानन राजमाने की क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट ने गुरुवार को सरकारी राशन की कालाबाजी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया। बेटा सरकारी राशनिंग की दुकान चलाता है, जबकि पिता कलमना में अनाज का थोक व्यापारी है। दोनों सरकारी अनाज को खुले बाजार में बेचकर लाखों का मुनाफा कमा रहे थे।
इस प्रकरण में पुलिस ने चार आरोपियों को हिरासत में लिया है और बरामद अनाज अन्न आपूर्ति विभाग के सुपुर्द किया है। पकड़े गए आरोपियों में ओल्ड बगड़गंज धावड़े मोहल्ला निवासी अश्विन उर्फ बंटी कृष्णराव बोलधन, मिनी माता नगर निवासी किरण भास्कर राव धकाते, संतोष प्राण कापसे और गाड़ी चालक गंगाबाग पारडी निवासी मनोज घनश्यामपुरी का समावेश है। इस मामले में बंटी के पिता कृष्णराव बोलधन का आरोपी बनना भी तय है। पुलिस उसकी भूमिका का पता लगा रही है। पुलिस दस्ते को जानकारी मिली थी कि ओल्ड बगड़गंज परिसर में स्थित बंटी बोलधन की राशनिंग दुकान से सरकारी अनाज सादे बोरों में भरकर कालाबाजारी के लिए जा रहा है। खबर के आधार पर डीसीपी राजमाने के मार्गदर्शन में टीम ने बंटी की दुकान पर छापा मारा। उसकी दुकान के सामने M H forty nine E T one one six eight number के पिकअप वाहन पर अनाज की बोरियां दिखाई दी। अनाज की कालाबाजारी कोई नई बात नहीं है। लंबे समय से शहर में सरकारी अनाज की कालाबाजारी हो रही है। कई माफियाओं ने अपने रिश्तेदारों के नाम पर राशनिंग अनाज का लाइसेंस लेकर दुकान खोल रखी है। यह माल गरीब लोगों की झोली में जाने की बजाय सीधे सादी बोरियों में डालकर राइस मिलों में पहुंचा दिया जाता है। कुछ लोग किराना दुकान खोलकर बैठे हैं, कुछ गिरोह ऐसे भी हैं जो स्लम बस्तियों में जाकर भी अनाज जमा करते हैं। इस धंधे में सबसे माहिर माफिया कई वर्षों से पुलिस से बच रहा है। पुलिस को टिप देकर उसने कई लोगों की दुकान लंबी कर दी। यहां तक कि अनाज के परिवहन का ठेका लेने वाले को भी उसने मार्केट से हटाने का काम किया। अब खुद बड़े पैमाने पर सरकारी अनाज सीधे मिलों में भेजता है। वहां से अनाज साफ होने के बाद दक्षिणी राज्यों में जाता है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.